तो हे वाट्स अब गाईज कैसे हैं आप सब लोग जो में फिर से खेलने वाला सेम गेम नेम और गाईज यह वाला मैच हो रहा है क्राउन फाइट के बंदे के अगंस और गाईज इसके पास प्लैटीनम शॉर्ट्स हैं तो गाईज कहीं नहीं यह मैच काफी जदा थ्रिलर है यहां से तो सबसे पहले हम करेंगे बल्लेबाजी और इनके एगंस हमारी रिकॉर्ड काफी जदा बुरी है हलाकि पहली पर हमने शॉर्ट अठा खेला है बट कोई दिक्कत नहीं है यहां पर फेक्ट टाइमिंग के बाद भी हमें मिलेगा बस दो रंस तीन रंस मिला था इस गर-गर को और कहीं न कहीं हम सोचा था पीशी हट के 431 कनेक्ट करेंगे और अराम से कनेक्ट भी हो गया तो गाई यहां पर एक सांदार बल्लेबाजी तो भाई दिख रही है लेकिन कहीं न कहीं हमें रं ज्यादा करना पड़ेगा क्योंकि जो एक ग्राउंड है वो काफी ह करी थी छक्के के साथ और पार प्ले में हमने चादा रं तो नहीं बना था बस 27 रं नहीं बना पाए थे लेकिन इसके अगला अबर दो के बटला रिखाया थे पहली गयंद पर हमने इसको भी छक्का जड़ दिया था 175 के साथ इस बार वाइड जौर कर इसको भी बेजा है ब तक जाते हैं गाई जहां पर हमने शौर्ट फिर से खेरा जबरदस रिद्वा नो बॉल भी हमें मिली है कि बॉल काफ़े दा बाउंस हुई थी और यहां पर बटलर के उबर से हमने स्कोर करें तोटल भाई आखरी बॉल पर चौके के साथ 32 लिटरली गाई बटलर का उबर क काफी ज़दा महांगा हो गया यहां पर ले क्या है प्रशा कृष्ण को अपना चौथा होगा पहली गयन पर हमने शौर्ट तो भाई थोड़ी सी गरत खेल बैटे हमें 303 सेट खेलना चाहिए था लेकिन कोई बात नहीं इस पर हमने शौर्ट अच्छा खेला गया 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 पैरोप है निगेटिव लेंद को पकड़ के गेंदवाजी कर रहे है अपोनेंट लेकिन हमने इस पर चौका निकाल दिया है 75 टू रन पर पहुंच चुए थे इस पर आखरी बाल शौर्ट अच्छा लेकिन टाइमिंग सबसे पहले तो भाई रिवार्स स्विंग ये इतना कि अबर में काफी ज़्यादा मुसीबत देने वाला है कि पांच शेर हमने कम बनाया है क्योंकि कि का कोई बात ही नहीं है हम अभी गेंद बाजी करेंगे और कोशिस करेंगे आपोनेंट को कही ने कहीं रोक के रखे पहला अबर अधाफ्टिशनन की और लेकिन शॉट देख तो अगली गेंद जरूर दूसरा आएगी शॉट भी अच्छा खेला था लिको आपे फिल्डर था इसवे से बिकेट मिल गया बहुत बढ़िया शॉट है स्पिनर के एगेंच 247 बहुत अतक सई शॉट है वो इस पर पीछे हट के बाई कारम बॉल को टाइमिंग नहीं कर प कितना लाजवाब बॉलिंग बिल्कुल परिशान हो चुका था और कहां पर प्लैटिनम शॉट का इस्तबाल करने वाला है वह हम आपको दिखाने वाले हैं इसलिए नहीं कर रहा है अभी प्लैटिनम शॉट का इस्तमाल क्योंकि सीम जगह पे हमने फिल्डर लगा कर रखी अब मुझे लगा ही नहीं था कि प्लैटिनम शॉट होगी इस बार इस शॉट देखो क्या ही कममाल का शॉट था अराम चापोनें ने बेदिया बाउंडरी के बाहर चौके के लिए इस बार लगा था दो बॉलों पे दो चौका निकाला था अपोनें ने इस बार हमने सुच बाई कममाल का कर रहा है अलग लेवल है इसका चलो गाइज इस बार में हम थोड़ा सा ज्यादा पीट चुके हैं क्योंकि 14 बार रंस बन चुके हैं अभी वी दो गेंदे बाकी है और गाइज यह यहां पे बिलकुल टाइमिंग नहीं कर पाए और आखिर कर यहां पे तीसर बाइज बहुत बदेखने को मिलेगा आपको प्लैटीनम शॉट देखो गाइज हैं आप जैसे की हैंगर करने वाले इंदवाजी पहले हैं यह बताना कौन सा प्लैटीनम सॉट है इक वह रिपले में देखो बहुत अच्छी शॉट के लिए अपोनेंने भाई यह बहुत अ कहीं अपोनेंट को कन्फ्यूज करने में बिल्कुल नाकाम यह बने रहे हैं और नीशर के पास वेरियेशन भी ज्यादा कुछ है नहीं इस फुलवार यह देखो यह कैसे कनेक्ट होगे अभी मीडिल अब बैट अलग सीन था बाई क्योंकि हमने बाल को रखी तिलग भाई करीब लेकिन फुलवार यह आप कनेक्ट करेगा क्या इस बार हम देखते हैं और चौधा में चाहिए 36 रण यह शौट देखो भाई कहा है वेट करके बाई कंपमाल का टाइमिंग कर रहा है अपोनेंट इस सोबर में तो भाई अलग सीन कर दिया अपोनेंट ने अठारा नम मनाने है लास्ट के बारा बॉल में अगर इस ओबर में अपोनेंट ने कूट दिया 15-20 रन तो होगे मैच कतम लेकिन पहली के अंदर हमने सुचा था चलो एक बाउंसर कर लेते हैं ताकि आगे का पांच बॉल ही बचे हमने बाउंसर तो कर लिया था लेकिन अब हमारे पस को कर भी नहीं सकते हैं कि लास्ट के वार्निंग मिल चुकी थी इस पर अपोनेंट को लगा यह वाइड होगी लेकिन यहां पे लेके स्टॉम को उखार दिया है पूरे तरीके से यहां पे बटलर ने तो बहुत हद तक सही गिंदवाजी इनके तरफ से क्यूंकि पांच बॉल पर एक टॉप स्पीन है एक दूसरा है और एक ओफ स्पीन है तो हम पहले गयंद पर करने वाले हैं अपोनेंट निकाल दिया है चौके के लिए इसको तो गाईज यहां पर अब चाहिए अपोनेंट को पांच बॉलों में 16 तो कहीं नहीं कहीं गाईज हमारी तो बाईज अल और बॉल अगर दॉट होती है तो प्रेशर बन जाएगा बिल्कुल गोल शॉट खेलने की कोसिस करी थी लेकिन फिल्डर के हाथों में गया है एक छोटी बाउंडरी थी लेकिन टाइमिंग तो करना ही पड़ेगा भाई तो यहां पर अपोनेंट पूरे तरीके से अब तीन बॉलों में 16 बनाने है इस वार हमने सुचा चलो एक धीमिगति की बॉल डालते हैं गूड लेंथ और फुलर लेंथ के बीच में और अपोनेंट डेशॉट बहुत मुमेंट करता है बाहर जाता इसका बॉल लेकिन यहां पर कनेक्ट हो गया और चौक आप में मिल गया तो ग लग गया तो भाई किया कराया पर भाई पानी फिर जाएगा लेकिन हमने सुचा चलो यार कोई दिकत नहीं है बॉल को और यहां पर बिल्कुल गलत शॉट बिल्कुल गलत शॉट अपोनेंट को लगाना भाई की बॉल नीचे रहेगी लेकिन रही नहीं और आखिरकार इस इसे वीडियो आपको हमें साम मिलता रहे